ओलो वीवन वेल कुम टू सॉल्ट इकडमी लास्ट लेसिन में आपने नर्वर्स सिस्टम की बेसिक डीटेल देखी थी उसको आगे देखते हैं कि औरसींपैटक और सिंपैटक दो पार्ट्स में डिवाइड कया था sympathetic और parasympathetic जो उनका fibers यानि nerve fiber का जो outflow है वो अलग-अलग region से था यानि कि कहीं वो thoracolumbar region से यानि sympathetic nervous system का जो पार्ट था वो thoracolumbar यानि thoracic part और लंबार region से उसकी outflow थी spinal nerves की और इसमें जो parasympathetic है इसमें cranial nerves का भी वो था और sacral nerves यानि जो की cranio sacral एक साथ कहलाता है वो यानि cranio sacral outflow parasympathetic का है और thoracolumbar outflow जो nerve fiber का है वो sympathetic nervous system का है इसके बारे में और देखते हैं कि sympathetic nervous system में main जो neurotransmitter है वो acetylcholine है और parasympathetic nervous system में जो main neurotransmitter है वो adrenaline है adrenaline को ही epinephrine भी कहते हैं आगे देखते हैं कि acetylcholine की जो nerves यानि कोई भी nerves जो होती है वो ganglion पहले बनाती है फिर ganglion में जाके meet करती है वहां पे फिर दूसरा एक ganglion के बाद एक दूसरी nerve fiber उसको signal को वापिस ले जाती है वहां organ तक तो एक होता है ganglion तो pre ganglionic nerve fiber होती है और ganglion के बाद की यानि post ganglionic nerve fiber वहां ganglion के अंदर कई सारे synapse बनते हैं वो synapse यानि दो nerve सापस में मिल रहे हैं उस area को synapse कहेंगे वहां पे कैसे nerve का conduction होता है जो signaling होती है वो proper कैसे होती है वो इसी neurotransmitters की मदद से होती है जितने भी है तो acetylcholine और norepinephrine, epinephrine ये सारे तो हम इसके बारे में थोड़ा सा ठीक से देखते हैं हच का lesson cholinergic system का है उससे पहले हम थोड़ा ganglion और उसके जो fibers होते है प्री-synaptic और पोस-synaptic उनके बारे में थोड़ा देख लेते है ये मानलेजे नौफ है इसकी origin कहीं से आई है मानलेजे थोड़ा को लंबार region से है या craniosacral region से है ये और फिर उसके बाद यहां कहीं एक ganglion होता है यानि एक ऐसा area जहां पर कई सारे nerves meet करते हैं मिलते हैं और वहीं पर एक nerve मिल रहा होगा जो कि किसी organ तक supply दे रहा होगा तो यह जो ganglion है यह area nerve fiber के जो हैं मिलने का स्थान होता है यहां अगर दो nerves आपस में एक साथ हैं तो इस area को बोलेंगे synaptic area synapse इस synapse पे ही nerve conduction होता है यानि signaling होती है जो भी हमारा neurotransmitter है वो अपना function इसी के थ्रू करता है तो यह ganglion के पहले वाला जो fiber होता है उसे बोलते है प्री गैंग्लियोनिक fiber प्री गैंग्लियोनिक nerve fiber और इसके बाद जो organ में supply दे रहा है तो जो synaptic area है उसको और हम अगर अच्छे से देखें तो ऐसे समझ पाएंगे कि यहां से कोई neurotransmitter आता है और फिर यहां से release अगर होता है तो इनके receptors पे कहीं bind करेगा उसके बाद वो अपना action प्रोड्यूस करेगा यह जो पूरा area मैंने red circle से वो किया है इसे synapse बोलते है यहांनी दो nerves ending यहां meet कर रही है अब इसमें जो pre synaptic nerve fiber यह उपर वाला यह pre synaptic nerve fiber है इसी में acetyl choline का formation होगा और फिर उसके बाद storage होगा storage के बाद उसका release होगा और फिर वो receptors पे bind करके अपना action प्रोड्यूस करेगा उसको हम देखते है कि acetyl choline का formation होटा है वो choline से होगा और choline कैसे आएगा choline बाहर के area से अंदर आएगा पर आएगा कैसे वो sodium channel की मदद से आएगा sodium channel की help से यह entry लेगा choline और फिर यह acetyl choline acetyl co enzyme A तर मिलके acetyl choline बनाएगा acetyl choline जो है अब अलग-अलग vesicles में store हो जाएगा ताकि वो hydrolyze नहीं तो breakdown हो जाएगा तो इसलिए उसकी protection के लिए इसको चोटे-चोटे vesicles में store हो जाते हैं और जैसे ही अगर कोई impulse आता है तो impulse आते ही यह calcium का जो channel है वो open हो जाता है कैल्शियम चैनल ओपन होने की वज़ा से अब क्या होगा यह जो इस वैसिकल्स है यह वैसिकल्स इसके surface पर आ जाएंगे और यहां से यह वैसिकल्स exocytosis करके इन acetylcholine को release कर देंगे जो इसके अंदर store है अब यह acetylcholine release होने के बाद जो पोस्सिनेप्टिक जो पोस्स गैंगलियोनिक नर्फ फाइबर निप जो यह वाला पार्ट है दूसरे नर्फ का उसके receptors पर बाइंड कर जाएगा उसके receptors पर उसके receptor nicotinic और mascarinic दोनो receptors हो सकते हैं अभी उसके बारे में भी देखते हैं तो acetylcholine यहां बाइंड होने इसके बाद अपना action प्रोडूस करेगा लेकिन ऐसा नहीं है कि acetylcholine release होता रहेगा उसके release इनिबिट भी हो सकती है क्योंकि इसी जो प्री गैंगलियोनिक नर्फ फाइबर यह खुद के जो receptors है इसके यहां पर भी अगर बाइंड हो जाता है तो यहां इसका inhibition हो जाएगा यह यहीं से यह बंद हो जाएगा और फिर इसकी जो पूरी step है वो six steps में होती है यह पूरी process यानि इसका intake होना और फिर उसके बाद स्टिल कोलीन का formation फिर storage फिर release और फिर binding और फिर उसके बाद finally उसका feedback होने की वजह से यह वाला channel भी बंद हो जाता है तो यह पूरी process जो है इसका recycling होती है स्टिल कोलीन की तो यह यह कोलीन में तूटता है तो इस तरह से यह पूरा formation होता है और यहां से जो nerve का conduction होता है यहीं से ऐसे होता है तो यह receptors के थूरू होता है there are two types of cholinergic receptors एक होता है निकोटेनिक और एक होता है muscarinic तो निकोटेनिक के बारे में अगर दीखें तो यह NN और NM दो टाइप का होता है NN जो होता है यह आपका अनन अड्रीनल मेडिला अड्रीनल मेडिला में पाए जाता है इसके अलावा यह receptor जो है गैंगलिया में पाए जाता है और यह वाला रसेप्टल नम नम जो है निकोटेनिक रेसेप्टर जो है दो टाइप के है एक निरो मस्कूलर जंक्शन पर पाए जाता है और एक अड्रीनल मेडिला और गैंगलिया पर इसके अलावा जो है एक अलग से मस्केरिनिक रेसेप्टर जो बहुत इंपॉर्टन्ट है इसको देखें तो यह फाइफ अगर इसमें देखें तो एम बन रेसेप्टर जो है जो आपका गैस्रो ऍेस्टरीक रीजन में पाये जाता है याणि जो आपका गैस्रों आंटेस्टैनल वाला रीजिण है वो और ठीक जlaw रेसेप्टर्स हैं सभी ठीक र dif calendar ओसके अलावा और भी organs पे होते हैं तो M1 जो है gastric region M2 जो है heart heart की region पे पाए जाता है heart के अंदर और M3 इसके अलावा heart और gastric region के अलावा जितने बचे हुए organs है उन पे पाए जाता है जैसे eye हो गया या किसी gland पे इस तरह की चीज़ों पे M3 पाए जाता है M4 M5 जो है CNS में पाए जाता है तो अगर इसको इसके mascarinic receptors के याद करने को अगर ठीक से याद करने के लिए कोई एक वो बना ले तो ऐसे आप याद कर सकते हैं इसको कि पहले पहले पेट भरो फिर दिल लगाओ और बाकी काम बाद में है यानि M1 फर्स्ट गैस्ट्रिक रीजन यानि पहले पेट भरो फिर M2 यानि हार्ट यानि दिल लगाओ और फिर जो M3 है उसमें बाकी के जितने और विंस हैं उसके receptors आ जाएंगे उसमें जो उस location पर जो पाए जाएंगे उन locations पर M3 पाए जाएंगे इसके M4 & M5 के CNS में पाए जाएंगे तो यह एक थोड़ा सा निमोनिक था भागी यह यह दो में important receptors है निकोटिनिक और मस्केरिनिक कोलिनर्जिक receptors के अंदर sympathetic और parasympathetic nervous system में inhibitory और excitatory जो action होते हैं वो एक दूसरे के opposite ही होते हैं जैसे muscarinic action यानि kolinergic system में जो की estylcholine से neurotransmitter से गवान होता है वो जो भी system है जो अभी हम पढ़ रहे है कोलिनर्जिक सिस्टम उसमें लगभग लगभग सभी organs में excitatory effect पैदा होंगा यानि stimulation cause होगा जो जो reactions है उनकी level जो है increase हो जाएगी यानि excitation effect आएगा सभी organs पे accept heart और एड्रेनर्जिक में इसी का पूरे का उल्टा होगा कोलिनर्जिक सिस्टम का उल्टा एड्रेनर्जिक सिस्टम में होगा यानि वहाँ वो inhibitory action role play करेगा accept heart heart में वो जो है आपका elevate करेगा यानि excitatory effect heart में show करेगा sympathetic system यानि अट्रेनर्जिक सिस्टम और जो अभी हम पढ़ रहे है cholinergic system वो excitation cause करेगा सभी organs में तो अगर इसको हम ठीक से देखें तो heart में जो cholinergic system में यानि decrease कर देगा inhibit करेगा इसके action को और एक hydronotropic effect आता है जिसका इसमें जो conduction होता है जो वो वो भी reduce हो जाएगा तो heart का inhibitory action mascarinic action से होता है जबकि sympathetic वाले में ये तो परा-sympathetic है sympathetic system यानि अट्रेनर्जिक सिस्टम में heart में excitation हो जाएगा उसी का उल्टा हो जाएगा नहीं heart rate बढ़ जाएगी अब आई पे आते हैं तो इसके heart के अलावा सभी organs पे जो stimulation cause होगा नहीं excitatory effect आएगा तो आई को अगर देखें तो इसमें excitation होगा तो यहां क्या होगा जो ciliary muscles हैं उसका contraction होगा contraction of ciliary muscles और glands glands इतनी भी होगी सभी सभी में excitation होगा जिसकी वजह से क्या होगा secretion बढ़ जाएगा increase in secretion secretion किस form में होगा lacrimal form यनि आपके आशू बहुत तीजी से निकल सकते हैं sweating sweat आपको जादा हो सकते हैं glands के through और इसके अलावा जितनी भी glands की secretion है वो बढ़ जाती हैं GIT में आगर देखें तो gastrointestinal tract में जो gastric जो cells होती हैं जो HCL को produce करते हैं वो बढ़ जाएंगी तो यानि उसकी वजह से क्या होगा कि HCL का secretion बढ़ जाएगा HCL के secretion rise होने की वजह से प्यप्टिक अलसर के chances बढ़ जाते हैं ब्रॉंकस में देखते हैं इसमें bronchoconstriction होता है जो की आपका एक negative effect है तो bronchoconstriction यानि यहां पर excitation हो रहा है तो bronchoconstriction हो रहा है इसमें male sex organs जो होता है वो erectile हो जाता है male sex organs यहां भी excitation effect पैदा होगा तो यह जितने भी organs थे इसके अलावा भी और organs हैं जो heart को छोड़के सभी जगां पर excitatory effect cholinergic जो effect हैगा यानि mascaronic action का वो ऐसा होगा आने वाले समय में हम adrenergic system का भी हम पूरा का पूरा इसी तरह से देखेंगे और उसमें भी हम देखेंगे कि जैसे यहां पर acetylcholine का formation हो रहा है और फिर उसके बाद vesicles में storage उसके बाद उसका release हो रहा है release होने के बाद अलग-अलग receptors से वो bind होता है तो यह पूरा nerve का conduction जो synapse पे हो रहा है वो हमने अभी cholinergic system का देखा लेकिन adrenergic system में भी ऐसा ही कुछ होगा तो उसमें फिर adrenaline का यानि epinephrine का हम पूरा ठीक से देखेंगे Thank you